Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग सुकन मलेशिया टी ट्वेंटी की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर मलेका वर्सेस पेरक के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते एक बार कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ से के सी ए टी ट्वेंटी की वीडियोज़ मिल जाएंगे। यहाँ पर जिम्बाब्वे टी टेन, यहाँ से आई सी सी इंटरनेशनल टी टेन, ये सारे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाना, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना। तो बात करें इस मैच की, तो ये मैच सुबह में ग्यारह बजकर तीस मिनट पर Y K M Y S D cricket oval Bangi Malaysia में खेला जाएगा, जहां पर ऑलरेडी एक मैच हो चुकी होगी। बैटिंग पिच रिपोर्ट की बात करूँ तो पिच बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छी पिच है, शॉर्ट बाउंड्रीज है और यहाँ पर पेसर्स को शुरुआत के अंदर हेल्प मिल सकती है, लेकिन इसके बावजूद एक अच्छा स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। एवरेज 150 के प्लस आराम से स्कोर बन सकता है। हाँ, ये कुछ आंकड़े मैंने यहाँ पर मेंशन किए जो कि अभी रिसेंटली एक सीरीज खत्म हुई है, टूर्नामेंट खत्म हुई, जहाँ पर 24 मैचेस के अंदर 10 बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती, ऐसे यहाँ से 12 बार चेजिंग करने वाली टीम ने जीती थी, दो बार हंड्रेड हुई। तो I think जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले चेज करना पसंद कर सकती है। तो बात करें ऐसे मलाका की, तो ओपनिंग में ऐसे वान अमीरुल और ऐसे मोहम्मद आदम हकीमी रमली दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं। देखो अमीरुल की बात करो तो विकेट कीपर बल्लेबाज है, अच्छे खासे ऐसे बैटिंग करवा लेते हैं। फिफ्टी नाइन मैचेस के अंदर करीबन बीस की एवरेज से ऐसा छः सौ अठारह रन, छः सौ अठारह रन किए हुए। और एक बात रहेगी कि ऐसे बैटिंग ऑर्डर जो है यहाँ से ऊपर नीचे होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि ये टूर्नामेंट जो होती है ऐसे मलेशिया वाली, उसमें बैटिंग ऑर्डर बहुत ही चेंज होते रहते हैं। तो ये तो ये शक्यता रहेगी ऐसे बैटिंग ऑर्डर में चेंजेस रहने की। बाकी मोहम्मद आदम हकीमी रमली की बात करें तो फोर्टी सेवन मैचेस के अंदर करीबन सत्रह की एवरेज से चार सौ छिहत्तर रन है, साथ में यहाँ से तीस विकेट भी निकाली उन्होंने एट्टी नाइन पॉइंट दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हो। तो ये एक अच्छी पिक बन सकती है आपके लिए। इनको डिफरेंस इनको आप लोग जरूर ट्राई करिएगा। वान अमीरुल की बात करें तो हमारे पास एक और भी ऑप्शन है, तो इनके बारे में थोड़ा सा बाद में बात करते हैं। बाकी अम्मार फरीद इजहाम की बात करो तो इक्कीस मैच के अंदर करीबन अट्ठारह की वजह से वन नाइन्टी फोर रन है, साथ में ऐसे चालीस पॉइंट तीन ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए तेरह विकेट निकाली है। थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं आपके लिए क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी बहुत सारी अच्छी चॉइस रहने वाली तो इसके लिए मैं इनको अभी के लिए डिफरेंशियल भी मैं रखूँगा। बाकी मोहम्मद असरार फारूकी जकरी की बात करूँ तो सत्ताईस मैच के अंदर करीबन चौदह की वजह से वन नाइन्टी सेवन रन है, साथ में ऐसे चौंतीस विकेट निकाली उन्होंने करीबन फोर्टी सेवन पॉइंट दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। राइट हैंडेड बैटिंग करवाते हैं, ऐसे राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं, ऐसे दो से तीन ओवर्स करवा सकते हैं। विकेट टेकिंग कैपेसिटी ज़बरदस्त है, यहाँ से एक से दो विकेट निकाल सकते हैं। तो एज ए प्लेयर ऐसे हम, हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। अमीरुल शाहिमी की बात करें तो फोर्टी सेवन मैच के अंदर फोर्टी फोर विकेट है, करीबन एक सौ सत्ताईस की ओवर्स की गेंदबाजी करवा चुके हैं, दो सौ नवासी रन भी करवा चुके हैं करीबन सत्रह के एवरेज से। तो as a player right handed bat batsman जो है इनको हम लोग ट्राई कर सकते हैं। आरिफ डनियल ओके ओके रहेंगे, इनको आपको ग्रांड लीग वगैरह में ट्राई करना है। ऐसे वान जुल्फदली तो रिस्की रहेंगे। यहाँ से फ़खरुद्दीन रा, राशिद की बात करें तो दस मैच के अंदर पाँच विकेट है, चौदह पॉइंट दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाते हुए यहाँ से एक पॉइंट एक से दो ओवर्स की गेंदबाजी करवा सकते हैं। वैसे ठीक ठाक बॉलिंग करवा लेते हैं, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी, ऐसे मिडल ओवर्स वगैरह में एक से दो ओवर्स की गेंदबाजी करवा सकते हैं। Luqman Hakimi very important pick रहेंगे। इवन इस टीम से अगर कोई कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस है तो ऐसे मोहम्मद लुकमान हकीमी को आप लोग ट्राई कर सकते हो, क्योंकि विकेट टेकिंग कैपेसिटी अच्छी है। और फोर्टी थ्री मैच के अंदर थर्टी फोर विकेट निकाले उन्होंने सत्तर पॉइंट चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। तो I think ये हमारे लिए बेहतर पिक रहेगी, इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी असरी मुबारक नूरहरी की बात करो तो नौ मैच के अंदर छः विकेट है, नौ पॉइंट तीन ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। ज़्यादातर गेंदबाजी करते नहीं, वनडे मैचेस के अंदर नौ मैच के अंदर ऐसे नौ पॉइंट तीन ओवर्स की गेंदबाजी करवाई, यानी कि एक आधी ओवर्स करवा सकते हैं। तो इनको थोड़ा सा रिस्की खिलाड़ी ट्राई करिएगा। और हनफी भी बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकते हैं, यहाँ से ग्यारह मैच के अंदर सिर्फ नौ पॉइंट तीन ओवर्स की गेंदबाजी करवाई, जहाँ पर दो विकेट निकालते हैं। ये भी बहुत ज़्यादा रिस्की है, तो इनको आप लोग ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। मेरे बेंच पे अभी दो ही प्लेयर मेंशन हुए हैं। I think ये टॉस के बाद कुछ नए प्लेयर भी ऐड हो सकते हैं और ये सारी डिटेल्स और ये सारे प्लेयर के स्टैट्स और अपडेट वगैरह आपको telegram channel पे मिल जाएंगे, तो टेलीग्राम से जुड़ जाएगा, क्योंकि ये टूर्नामेंट अच्छी होने वाली विनिंग के लिए। बात करें ऐसे टीम पी आर की, अम्मार हजलन और यहाँ से असलम खान मलिक दोनों ओपनिंग करवाए। देखो हजलन यहाँ से विकेट कीपर बल्लेबाज है और काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, तो एज अ प्लेयर यहाँ से हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। यहाँ से अम्मार हजलन को जरूर ट्राई करिएगा। बाकी असलम खान मलिक अभी रिसेंटली जो भी टूर्नामेंट खत्म हुई है वहाँ पर असलम खान मलिक का बल्ला भी चला था, साथ में ऐसे गेंदबाजी भी ज़बरदस्त करवाई थी। तो एज अ प्लेयर ऐसे असलम खान मलिक हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। इवन यहाँ से कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए आप लोग इनको ट्राई कर सकते हो। I think अच्छी चॉइस रहेगी यहाँ से कैप्टन असलम खान मलिक आपके लिए बेहतर पिक रह सकती है। मोहम्मद हजिक ऐमान की बात करूँ तो ये भी अच्छी खासी बैटिंग करवा लेते हैं, ऐसे टॉप ऑर्डर में आने की इनकी संभावना। देखो इससे पहले इन्होंने जो भी टूर्नामेंट में खेला था ना, वहाँ पर वो बड़े प्लेयर्स के साथ खेले थे, यहाँ पर कोई बड़ा नाम नहीं है, तो यहाँ से इनका बैटिंग ऑर्डर में थोड़ा सा ऊपर आने का चांसेस है मोहम्मद हजिक ऐमान का। तो एज अ प्लेयर ऐसे इनको जरूर ट्राई करेगा। बाकी इसके अंदर तो डेफिनेटली हमारी टीम के अंदर रहने वाले पैंतीस मैच के अंदर करीबन चौंतीस की वजह से तीन सौ पैंतीस रन है और काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग करवा लेता। तो एज ए प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे ऐसे। अब ए अकमल अलिफ बिन जैनल की बात करो तो 48 मैच के अंदर करीबन 22 के एवरेज से दो सौ पैंसठ रन, साथ में ऐसे इकतीस विकेट निकाले उन्होंने 97 ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। I think एक से दो ओवर्स करवा सकते हैं, यानी कि दो से तीन ओवर्स भी करवा सकते हैं, लेकिन बैटिंग भी ठीक ठाक करवा लेते हैं। बाईस की एवरेज से दो सौ पैंसठ रन है, तो एज ए प्लेयर ऐसे एक अच्छी पिक बनेंगे, इनको एज ए प्लेयर हमें लेके जाना है। बाकी नॉर्मन हकीम नोरहर की बात करो तो अट्ठाईस मैच के अंदर बीस विकेट है, करीबन सत्रह की वजह से ऐसे दो सौ चौहत्तर रन भी किए हुए तो एज अ प्लेयर एक अच्छी पिक है। बाकी मोहम्मद आमिर अजीम की बात करो तो ये तो कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस रहेगी। एक सौ दस मैच के अंदर करीबन बीस की वजह से नौ सौ छियासी रन है और साथ में ऐसे एक सौ तीन विकेट निकाले उन्होंने, दो सौ सड़सठ टू सिक्सटी सेवन पॉइंट तीन ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। देखो ऑफ स्पिन गेंदबाज है, यहाँ से हर एक मैच के अंदर ऐसे चार ओवर्स पूरी करवा सकता है मिडल ओवर्स के आके। तो एज ए प्लेयर इंपॉर्टेंट है, इवन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस रहेगा, क्योंकि बैटिंग भी ज़बरदस्त करवा लेते हैं और चांसेस यहाँ से बैटिंग से ऊपर भी आने के, यानी कि ओपनिंग भी करवा सकता है या फिर तीसरे चौथे नंबर पर भी बैटिंग कर सकता है। रहीम खान मलिक वेरी इंपॉर्टेंट, ये डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहना चाहिए। अट्ठाईस मैच के अंदर इक्कीस विकेट है, बासठ पॉइंट चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए और रिसेंटली अच्छे अच्छे टच में भी है, तो इनको जरूर ट्राई करेगा। बाकी अमीर जहन एक डिफरेंस में आपके लिए बेहतर पिक बन सकती है, चौदह मैच के अंदर सोलह विकेट, इकतीस पॉइंट इकतीस ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए, तो हर एक मैच के अंदर I think यहाँ से दो से चार ओवर्स करवा सकता है और विकेट टेकिंग की कैपेसिटी अच्छी है। I think अभी पहली बार खेलेंगे शायद, इससे पहले मैंने इनको देखा नहीं है, तो ये शायद पहली बार खेलेंगे इस क्लब के लिए। बाकी मोहम्मद अफीक की बात करें तो एज अ प्लेयर इंपॉर्टेंट, ये डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहना चाहिए। बाकी शामिल इस्माइल को आपको डिफरेंस में ट्राई करना है करना है। बाकी बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टैट्स आपको telegram channel पे मिल जाएंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में से मैं यहाँ से दोनों विकेट कीपर को लूँगा, ऐसे अम्मार हजलन और ऐसे मोहम्मद नूर इसके अंदर, क्योंकि हजलन ओपन करवा सकते हैं और ऐसे इसके अंदर यहाँ से ताबड़तोड़ बल्लेबाज हैं। बैटिंग सेक्शन में से ऐसे मोहम्मद आमिर अजीम, मोहम्मद हचिक ऐमान और इसके साथ यहाँ से असलम खान मलिक को मैंने लिया है। बाकी ऑप्शन सारे आपको वीडियो वीडियो के अंदर अच्छे से मिल जाएंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में से ऐसे राशिद रहीम खान मलिक और ऐसे मोहम्मद असमान फारूक हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी ऑप्शंस की बात करो तो ऑप्शन यहाँ से सिलेक्शन वाइज जाना चाहो तो आप लोग सिलेक्शन वाइज जा सकते हो, लेकिन मैं ऐसे इन दोनों के साथ जाऊंगा। बॉलिंग सेक्शन में से यहाँ से मोहम्मद लुकमान हकीमी हकीमी यहाँ से ए शामिल रहीमी और ऐसे मोहम्मद आमीन जहर हमारी टीम के अंदर रहेंगे। इसके साथ यहाँ से ये मुबारक नूर हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी टीम की बात करो तो टीम मेरी कुछ इस तरह से रह सकती है। कैप्टन हमारे रहेंगे ऐसे मोहम्मद आमिर अजीम और वाइस कैप्टन ऐसे असलम खान मलिक को मैंने किया है। ऑप्शंस की बात करते हैं ऐसे अमीन अजीम एक अच्छी ऑप्शन है आपके लिए, इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, ऐसे लुकमान हकीमी को कर सकते हो और ऐसे हाजी कहमान जिनको ज़्यादातर पब्लिक कैप्टन और वाइस कैप्टन करती हुई आ रही है, तो आप लोग चाहो तो सेफ जाना चाहो तो ऐसे हाजी ऐमान को आप लोग ऐसे कैप्टन या वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। बाकी अभी के लिए टीम की बात करो तो टीम मेरी कुछ इस तरह से रहेगी। याद रहे डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी। फाइनल लाइनअप के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है, इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर कर दो, साथ में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल में मिल जाएगी। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आपको पूरा वीडियो देखना है, अच्छे से एनालिसिस करना है, अच्छी टीम बनाना, अच्छी विनिंग करना है। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।